आप सबका स्वागत करता हूं इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लैट्फॉम अने के लिए पांडे तुट मॉलिंग और भूलू तुट मॉलिंग तो पये जर्नियाका स्विफिक चेल का नीयोग यार्फी करके मफड़त अनले लिए तका सामसील करे Oh मैं लाइफ टेस्स यहां पर आपको मिलता है और अलिम्टेट एक्सेस मिल जाता है आपको लाइफ ट्लासेज और रिकॉडड़ेट क्लासेज का तो प्लस सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको अपने फोन पर अनकेडमी लर्निंग एप को इंस्टॉल कर लेना है प्लस सब्सक्रिप्शन में 100 से भी जादा इंडिया के 100 से भी जादा टॉप एजुकेटर्स यहां पर आपको पढ़ाते हैं प्लस सब्सक्रिप्शन मिलती है आपको लाइफ प्लस से प्लस सब्सक्रिप्शन का एक साल के लिए मार्च और नचाँ सहर 500 रुपे दो साल के लिए बहत्तर हजार रुपे और तीन साल के लिए 90,000 रुपे देने होते हैं लेकिन अगर आप इसमें राना 10 कोट का अप्लाई करते हैं इसको लेते समय तो आपको इस फीस में 10% का डिस्काउंट मिल जाता है जिससे जो आपकी एक साल की प्लस से लिए दो साल की 64,803 साल की 81,000 रुपे हो जाती है कोविंद कोविंद गुड मॉनिंग तो देखिए राना 10 कोट का इस्तेमाल करने वे 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा एक बार फिर से में बता देना चाहता हूं कि जो तीन साल का जो सब्सक्रिप्चन है तो ऐसे छात्रों के लिए बहुत जादा फायदे मन्द होने वाला है जो अंडर ग्रिजुएट हैं जो ईसल्क अडर ही करना चाहते हैं तो उन लोगों के लिए साल का जो सब्सक्रिप्इप्चन है वो सबसे जदा फाइदे बंत है तो और वैकॉनिक शब्सक्रिप्ट नियौ जब्स से जढ़ा है तो यहां पर आइकॉनिक सब्सक्रिप्ट कर अगर आप लेते तो यहां पर पर्सनल कोच माल vuelta अपी अमेरा केसे बना जूपसे ड़ती ऊसमें परना है क्या नहीं मेंस के daily question answer practice मैं आपको बारवार कीbasis करते हूं। मैंस के daily question answer के practice करना आप के लिए बहुत जादा महत्यपूर हो जाता है आप Ili means answer लिखे लिखिए ऐलिई इसकि कर वाईये तो उससे क्या होता है आपके जो answer लिखणे जो skill होती है वो mixed होती है develop होती है कुंकि में का answer लिखना ऐसा एक दिन की चीज़ नहीं होती है Hyd Yeah वह एक skill होती है और essential की होती है कोई भी skill सीखने में समय लगता है उसको लखते हैं उसका practice करते करते ही इGreg के अपके मस्तिश्क में ङー तो इसके ना गवजर लिए अपको में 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 सकतर करने होते हैं जो आपको मिलते हैं Iconic subscription में आप आप डेली आंसर लिखेंगे डेली चेक होंगे आपको personalized feedback मिलता है Study planner आपको Iconic subscription में मिल जाते हैं तो Iconic subscription की जो एक साल की fees है वो 69,500 रुपए है 2 साल की 1,07,000 रुपए है और 3 साल की 1,41,000 रुपए है अगर आप Iconic subscription लेना चाहते हैं जल्द से जल्द ले लिजी क्योंकि इसकी जो fees है Iconic subscription की वो बहुत ही जल्दी बढ़ने वाली है मैं बार और बता रहा हम आप वो बहुत जल्द fees बढ़ने वाली है Iconic की अगर लेने का प्लान कर रहे हैं तो जल्द इसको ले लिजी है इसको दूंदी गुट मॉणीन निशा गुपता गुट मॉनीन तो इस साड़े तीन मजे नहीं तीन मजे हुगा तीन मजे न थ्री पीम वो सेडूर भश रुचुका है उसमें कुछ नहीं हो सकता परिवर्टन उसमें बिलकुल परिवर्टन मूटी आए सकता तो वो तीन मज़े से प्रागरम हो जाएगा जोती तिवारी गुड मॉनिंग तो इसके बाद जो ऑप्शन सब्जेक्ट की तियारी भी आप कर सकते हैं तो ऑप्शन के सब्सक्रिप्शन हैं वह एक साल का 17,500 रुपे का हैं दो साल का 40 है और तीन साल का 50 है रुपे का हैं यहा हो जाएगी अगर आप और जीसा सब्सक्रिप्शन साथ में लेता है तो आपको ज्यादा डिसْकॉंट यह आपर मिल जाएगा तो, दोनों की can 가서 discount है अधिक्तम छो discount वहाद हो आप साथ में लेते हैं। UPSC CSC 2021 के लिए आप सिर्फ 6 महीने बचे हुए है। बैच स्टार्ट हो चुका है। बैच का नाम है चैंपियन्स बैच जिसमें 6 महीने के अंदर आपका पुरा GS कंप्लीट करा जाएगा। UPSC CSC Prelims 21 को टार्गेट करते हुए बैलेंग्वल ये वैच है। 15 दिसमबर से प्रागम हो चुका है। इसमें कराया जाएगा जीएसा कंप्लीट स्लेवर्स प्रिलिम्स के को टार्गेट करते हुए टैस्स मिल जाएंगे आपको प्रिलिम्स की यहां पर लगवद 500 घंते की क आदम हो चुके हैं आप जाइन कर लीजिए जल्दी अगर नहीं किया है तो राना 10 फूर्ट का इस्तमाल कर लेना सब्सक्रिप्शन लेते समय आपको मिल जाएगा 10 पर्षेंट का तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक है भारतिये चित्रकला निश्नेहा तक नहीं तीन से चारवे तक लगबग चलिए होगा है जो एमसीक्व शेशन होगा एप पर वो तीन से चारवे चलिए रंजीत बॉड मॉनिंग चलिए फिर प्रार्म किया जाए हमारा भारती चित्रकला का जो शेशन चल रहा है इसमें इसके बाद इसके दो तिन क्लास और टो टीन क्लास और आंगी चित्रकला की ऊपर को कि क्वट्तिट्र को समझा वंगाथा है जो कि दीवा पत्थरों की गुपाओं पत्थरों लगू-चित्र-कला किया है कपड़ों और कागज पर छोते इसतर पर पीजाने वाली चतमाली लिग마री लगू चित्रकला तो जो लगू चित्रकला की शुरुवात का श्रे दिया जाता है वो बंगाल के पाल साशकों को दिया जाता है इसा माना जाता है कि जो बंगाल के पाल साशक थे इन लोगों ने जो लगू चित्रकला की इसकी शुरुवात की थी भरत में या इसके जन्मदा पाल साजकों को देखा जाता है तो आज इसी लगू चित्रकला के ऊपर हम लोग चर्चा करने वाले हैं तो देखे भारत में लगू चित्रकला पर चर्चा शुरू कर देते हैं आजाए कौन कौन रह गया है अचा बीच में क्लास शुरू पर बज जाए करो देखे लगू चित्रकला की बात कर रहा है तो थो थो देखिए लगू चित्रकला की बात कर रहे हैं तो इसे miniature बोला आता है, miniature जिसका अर्थ होता है लगू, ठीक है, तो जो शब्द है miniature, ये Latin शब्द, minimum से लिया गया है, और Latin जो शब्द है minimum, जिसका अर्थ होता है लाल रन के शीशा, जो miniature शब्द है जिसका अर्थ होता है, लगू या छोटा, जो miniature शब्द है, लेटेन भाषा के minimum से लिया गया है, जो minimum से उसका अर्थ होता है, लाल रन का शीशा होता है, तो इस रंग का जो उप्योग था, या इस रंग के सीशे का उप्योग जो पुनर जागन काल था, हमें आप लोगों बढ़ा हुआ, पुनर जागन काल, प्रभोधन काल, उस समझे पुनर जागन का दौर चल रहा था, तो उस दौर में इस लाल रंग के सीशे का उप्योग पुनर जागन काल के दोरान प्रदीप्त पांडू लिपियों में किया जाता था, लेकिन सामानेता जो minimum पांडियम शब्द है, जिसका जो अर्थ वर्तमान में लगाया जाता है कि इसको अर्थ को लेकर बुचाथा थोड़ी असंगतियां प braces highlight हुशती हैं जिसमिंकि इसका जो अर्थ लगाया जाता है, मिनियम का वो लगाया जाता है घिसका होता है छोटा , मिनियम मतलब कर चित्रों को देखकर उसके जो पीछे की विवरण है पीछे कहानी है वह आप पूरी समझ सकते थे क्योंकि उच्छोटे हैं लेकिन उनका जो विवरण उनको देखके जो विवरण समझ सकते थे कहानी को समझ सकते थे हम वह बहुत विस्तरत होती थी ठीक है तो भारती उप महादीब में इन लगूचित्रों की जो प्राचिन बहुत लंबे समय से या मद्देगारिन भारत से हम देखें तो यह लगवाद पंद्रा सो इश्वी से भारती उप महादीब में विकास देखने को मिल्टा है उन सभी चरणों की बात करेंगे आगया नेली कक्षाओं में तीन-चार लेसा ना लेसान आने वाले इसके उपर उनमें सभी जो विविविन शेलियां विक्सित हुए लगूचित्र गलागी उन पर भी इंचर्चा कर देखने जा रही है और इसमें कई सारी शेलियों का विकास भी हुआ है जिसमें जो शेलिया थी वो संद्चना और अनुपात की द्रश्टी से में अंतर है जो चित्र बनाए जाते थे उन चित्रों का जो अनुपात है और उनकी संद्चना है उस आधार पर थोड़़वर्त अधिया बनाई गई है जो समगता जो अशोग वाटिका का चित्रन यहां पर किया गया है जिसमें कि आप बजरंग बली को दिखाया गया है सीता मा के सामने इस तरीक से लगुचित्रन किया गया है यहां पर तो ऐसे होते हैं लगुचित्र ठीक है जो की कागज पर या फिर कपड़े पर या फिर चर्न पर या फिर ताव क्या वह कि उसको कि को देख्याल पत्र पर राधी यह चितरकारी की जाती है कि लगूचित्र के depress Fun motiv at वो क्या है बड्रक्तर प्षिपनाने की कई पूर्ण शर्ते हुती है उसasan करणा होता है तभी बाता है किस काटेगरी में रखा जाता है लगू चित्रकारी की काटेगरी में रखा जाता है इसके जो पहली कंडिशन है लगू चित्रकारा की टेक्निक की वो है कि चित्रकमी 25 वर्ग इंच से बड़ा नहीं होना चाहिए मतलब 25 इंच से बड़ा चित्र नहीं होना चाहिए मतलब यह ही स्कुलियर करेंगेDIO से जह से बडा चितर नहीं होना, चाहिए जाए लगूचटर कला टव्सक्राइब पांडू लिपिया उनमें लगू चित्र नहीं है यह लगू चित्र की परंपरा बाहरा रहा है बहुत मत्यकाली निवारत के समय लगता है ठीक है हाला कि पांडू लिपियां का किसी ब्रच या पत्ते संब्द नहीं होता है पांडू लिपियों का मतलब यह होता है सुद्ध रूप से कर बताऊं तो कि हाथ से लिखे गई जो ग्रंत होते हैं हाथ से लिखे गई जो लिपियां होती है वो पांडू लिपिया कहलाती ह सब्सक्राइब या किसी चम्रे भर भी हो सकती है तो यह था पांडू लिपी का मतलब कि वल्ड हिस्ट्री नहीं पढ़ाते हैं लेकिन हमें फाल्ड हिस्ट्रीक जब कभी मिलेगा तो मैं पढ़ाओ मुड़ाओ अभी तो पढ़ते हैं इस पहले शारत होती है जित्रक कभी भी बच्चीज वर्ग इंच से बड़ा नहीं होना चाहिए चित्र का विशे जो चित्र की विशेवस्तू है वह वास्तिविक आकार मालिजी एक मनुष्य है तो उस मनुष्य की जो वास्तिविक हाइट है उस हाइट का कि एक बटेचे अधिक नहीं चित्रित किया जाना चाहिएसे उधारन दिया हुआ यहां पर के मांलिजे एक वयस्क्त मनुष या वयस्क के जो चहरा है उसकी चहरे की जो लंबाई है वो 9 इंच है वास्तिविक लंबाई उसके बैक्ति के चहरे की 9 इंच है लेकिन जब उसका चित्रन लगू चित्र के रूप में किया जाएगा तो उसका जो चहरा है उसकी जो हाइट होगी चहरे की वह 1.5 इंच से अधिक नहीं चित्रित की जानी चाहिए तो यह लगू चित्र कला के अंदरगत के जो वास्तिविक आकार है उस आकार का एक बटे 6 से अधिक आकार में उसका चित्रन नहीं होना चाहिए जिसे उधायन दिया हुआ हुआ है कि मालीजे कोई वैस मनुस्त है या वैस को वैक्ति है उसका चहरा मालीजे 9 इंच की हाइट है उस में मानव आकरती एक प्रस्थी रूप में मतलब साइट प्रोफाइल के साथ दिखाई आती है आप लोगों देखा हो ना साइट प्रोफाइल मतलब इस तरफ चहरा है से आपकी एक आख दिख रही है तो वह जो होता है साइट प्रोफाइल तो जो अधिकांश भारती मतला है वह टूजर साइट प्रोफाइल से रूट का शितरों का है मानव ओक के अधिकांश भारती लगु चितरों की सामानिताव जो चितर बनाए गए हैं मानव मनुष्य के तो उनकी जो आखे वह कैसी है कै आखे बाहर की ऊ infinite अर्लो i पात्रों की तोचान रन कैसा होता है पूरा है जब कि मुगल चित्रों में e möchte सामानेखा उजला है जो राइस्थान की पे पश्णी बाढ की राइस्थानी प्रस्वनेश्थारत और कोगाअ की जिक्ति पशयागे पिषाद पनीजेश्थाने। और वे बहुट को दुखाय दा की दुखायगा, ठीक है तो ये वैस की का दोपिन हमार, तो राबाच की जोगे तो कोड़िये लाइट चली गिए की चमस्टे इसलियो रही है तो, कोशेश खाई ते आधनी वैस्य श्मेस की जियो अब क्लियर है आवाच आवाच क्लियर आधी है अब इस बस्ट है अभी भी क्लियर नहीं है अब शाइट दिए रोंगी है जब देख वीजिए आवाच क्लियर है आवाच क्लियर ओया अब कर दो बता दिएका आवाच क्लियर क्लियर है आवाच क्लियर नहीं है वीजिए प्रेंश मुक्राइब क्लियर है इसलिए आगे बढ़ते हैं तो सामान था जो राइस्थानी रगों चित्रों में पात्रों की तुचागा रही दूरा था जट्की मुगल चित्रों में यह सामान था उजलाय रहन के हुआ करते पे इसके अतरी तो भगवान प्रश्न की भाति जो दिर्वी करेक्टर हुए जिखाया गया है लगुचिक्रों में नीला को तो जिसी साथ महिला आठेंटी उसंटी व लंबे बाल यहां पर इसमें चित्रत किया गया है गया है लगूचिक्रों के अंतर पुरुष सामान था पाराम परी कपड़े पहने उब दिखाए गए जैसे राहिस्थान में वाने रायस्थानी जैस्ट पने जो दिखाए गए और दूसों के सर पर, पकडी धारण किये हुए बलगी चुत्रों चित्रित किये गए हुए कि आवाज क्यू पर डिस्टर्बेंस है कि आवाज के लिए अब ठीक है? जला जरी ला quiz उल नीक ट्टर तरोची पायाँ शीक है भीक हाला हा है ग期क शीक है by वाकिभीव mimरा मुझें पुल्द करे दो दो 1,2,4,3 1,2,4,2,2,3 2,4,5,6,6,7,7,7 तरफ दिए जो तो पुरूशों की अटि बनाई गई है लगूचित्रों सावाने का कैसी है वो बनाई गई है अग्दमें परेस को पहने वो दिखाये गया है तो इसों को फरकर पगणी लगाई गई है महिलाओं के आपके लंबे बार दिया और आपों का जो कलर है या आपकों की तरह ही ब्लैक ब्लाइटी दिखिया इनमें इस तरह कुछ राहिस्थानी लहुचितन कि जाता है या प्रश्चिमी भारत में विदे पारें आपके ट्रेशनल द्रेस इन लोगों में पहनी हुई है तक पड़ी लगाई हुई है तो कारभिक लगू चित्रों की बात कर लेते हैं जैसे कि पहले भी बताया जा चुका है लगू चित्र सूक्ष में विवरणों वाले बहुत बारीकी से इनको बनाया जाता है आठ नाग कान मगेरा हर चीज़ में क्या हुआ है बारीकी से हमारा जो माहिके इसमें उसको लाइट चाहिए बिद्ध कर लिए जैसा कि पहले भी बताया जा चुका है लगूच चित्र सूक्ष में विवरणों वाले और छोटे चेत्र होते तो उन्हें बहुदा जातर अधिकतर रूंप्या नागों और चित्रों और का बनाये गया है सामानता इंग जो लगूचित्र है जो चित्र किया रोगी कि या पुस्तक या अलबमों के लिए इनका चित्रं किया जाता पुस्तक पांडु लिपी है तो उसमें पुस्तक पढ़ते हैं आठेट पेसे लुख पढ़ते हैं तो साइड में मैटा लिखा हुआ रहे हैं चित्र बना हुआ उसी संब्दित लगुचित्रों का उपयोग भी फुस्तक और एल्बमों के लिए लिए जाता था लगभग तो पहले देखा है वित्ती चित्रों से ही ये प्रेरित थे या वित्ती चित्रों की प्रतिक्रिया फुरूप इस लगुचित्र कलागा विकास हुआ था तो लगुचित्र कला का विकास आठवी और बारवी शतापगी के बीच हुआ है इस प्रकार की चित्र कला के लिए पूर्वी और पश्चिमी चेत्रों को श्रय किया जाता है प्रकार देखने को लिए तो इसमें दो प्रकार देखने को मुलते हैं को पहलाम देखेंगे कला की पाल शैली और अफ्रंश शैली के विश्या में कि अच्छ विश्या में अच्छ अच्छ विश्या शैली के जाने लेते हैं जो कि पस्छे मंगाल में एक सब्सक्राइब तो इस शैली का विकास और विकास के हैं सामानता यह चित्र विश्यों के रूक में रूप में उन्हीं में इन्हीं चित्रों को फिर सब्सक्राश को ढदर नाय जाता था अधिकांच था बहुत हOOOO इनका उप्योग करते से बन्गालों जो विच्छ दिटे वहां पर बहुत विच्छों के द्वारा इस कला का विधास दुवार किया था। लेकिन उसको संदक्षन जो बिला था वो पाल्श आश्कों में प्रदान किया था अधितांस्ता बहुत विक्षूर उनका उपयोग करते थे और उनके धर्म से सभी सजीव प्राणियों के प्रती अहिंसा का विवहार करने तक सित्दान किया था लेकितांस्ता बहुत उनका ही उपयोग करते थे बहुत भिक्षू इन लगुचित्रों को चित्रित करने के लिए यह लिए कि यादा किलियर है अधिकांस्ता बहुत भिक्षू इसका उपयोग करते थे चुकि उनके धर्म में सधी जीवों और प्राणियों के प्रति अहिंसा का वेवार किया जाता है बहुत धर्म में इसी लिए वो किसी चर्म का या फिर चर्मादी का प्रियोग नहीं किया करते थे उसके बदले हम बुलो क्या करते थे जो बहुत विक्षू थे वो नारियल के पेड़ के पत्तों का उपयोग इस चित्रकला या लगू चित्र बनाने में प्रियोग किया करते थे हाला कि बंगाल में यह जो चित्रकला विक्षित उनकी जो विशेश्ता थी वे थी लहरदार रेखाएं और शांत प्रस्ट भूमी मतलब जो चित्र बनाए गए हैं जैसा कि आप देख यहां पर देखें माली जी चित्र बना हुआ तो उसके पीछे की जो प्रस्ट भूमी होगी वो लहरदार होगी या फिर इसा पीसफुल ब कि यह उसके वारी यह उसके प्लस पे चलती हैं क्लासेज यूट्यूब का मुझे भी आज़ता आइडिया नहीं है जिसमें मेडियो लिस्ट्री चल रहा हूँ और वर्ल लिस्ट्री चल रहा हूँ एक प्लस पे तो चलती है मनोज कुमार अभी क्या है मैं आपर बंधा हुआ हूँ टर्म एंड कंडिशन के साथ मैं आपर कोई भी अपन सोचल मीडिया एकाउंट कुछ भी शेयर नहीं कर सकता हूँ तो बहुत अधर्म की चित्रों में जो पाल राजाओं के दोरान के चित्र थे या पाल चित्रकला देख रहे थे हैं पाल शेयली की चित्रकला तो उसमें चित्रों में ज्यादा तर जो आक्रतियां होती थी वह होती थी अकेली मतलब एक व्यक्तियों के लिए चित्री तो उ जो की गई है वो सरल की गई है सरल है और इन्हें बौद धर्म को बढ़ावा देने के लिए कुछ शाशकों द्वारा सनक्षन भी दिया गया था तो बौद धर्म की जो बजर्यां साखा के समर्थतों ने भी इस चित्रकला मतला पाल चित्र शहली की लगू चित्रकला का उपियोग किया है उन्हें सनक्षन दिया है धिम्मन और वित्पाल ये पाल चित्र के लागे बहुत विख्यात चित्रकार हुए थे तो जो देख पा रहा है यहाँ पर पांडू लिपियां लिखी हुई है देखा था न इन चित्रों का चित्रन पाल चैली में पांडू लिपियों के साथ प्राया किया गया है तो यहाँ पर यह पांडू लिक्या लिखी होँए है साथ आहां नारे चितरों की बात करते हैं तो हम सन्सक्रत से उसका विकास हुआ है संस्क्रत पाली प्राक्रत फिर अभरंश आई और फिर अभठ लाइन canisßerdem आधुनिक हिंदी का जो बांद स के बाद हुआ अभरंश अव लगर्प हो दो भी आपउद्धी का जो अभ्रण घंपराइन लोटा है फुटOkay का जो काल होता है या आधुनिक काल से पहले का जो काल होता है उसको हम संभवता अभ्रंश बोल सकते हैं तो जो आपकी जो लगुचित्रकला है उसकी अभ्रंश शहली मतलब जो आधुनिक लगुचित्रकला से पूर्वी की शहली इसको बोल सकते हैं और जो मत्यकाली चित्रक गला मेरा पार्पाइंटी खराब रहता है कोरुना नहीं है टेंजिय मतलब आप लोग कर लिया है तो जो अप्षरं शेली ठी यह अपने मूल रूपben तो मातब पस्यमालत में बात कर चुके गुजरात और राइस्थानों में इस्रेली का विकास हुआ था तो इन चित्रों में जो अभ्रंश काल के चित्र थे इन चित्रों का सबसे सामान विशे था जैन धर्म मतलब जो अभ्रंश के चित्र थे जिनका विकास गुजरा तो राइस्थान में हुआ था तो प्रारम में इन लगू चित्रों का जो सामा द्रम ने इसको अपनाया और अपने हिसाब से नये वैष्ण दुष्ञ संबंद चित्रों का यहां पर चित्रन होने लगा, तो जो बैस्टा धर्ड थे वैष्ण धर्म में जर्म इनका चित्रन होने लगा कि भाजा की बात कर रही हूं आपने है ना कि बिल्कुल सही है कौन पूछ रहा है यह शालू हाँ इतना पर्याप्त है आधिंगल चेहते लिए सब्सक्राइब के दो कितावे हैं 11 की एक तो फाइनाट वाली है और एक शतीष चंदर वाली है आरे शर्मा आरे शर्मा की एंसे आटी ठीक है 11 वाली उसको और नितिन संगानिया लिकी पर्याप्त है तो प्रारांबिक जैंचरण में चित्र जो थे वो ताड़ पत्र पर बना आल जाने लगा था अपर अभरंठ शेली की बात कर रहें आप भले ही इन चित्रों को सचितर को के लिएए चितर के रूप में बनाया जाता था कि पढ़ते हैं आर्चेंच स्ट्रिक दो कुछ पढ़ें तो उसमें हर चैप्तर संत्र चित्र होते हैं तो यही चीज जो गुहू चित्रकला शैली का विकास हुआ था वो भी पांडू लिपया होती हैं सिस्तर के होती थी तो उनके लिए चित्र के रूप में किया जाना तारय हुआ था लेकिन इससे कि सी अलग शैली का ऑभध्रन्ष में विकास नहीं हुआ बलकि निचले आयाम वाले चित्र भित्ती चित्री यहां पर देखने को मिलते हैं वादा कोई नई शहली है कोई एडवान शहली भ्रंश काल में देखने को नहीं मिलती है जो प्राचिन काल में जो चित्रन हो रहे थे लगवग रैसे ही चित्र यहां पर चित्र किये जाते थे तो इ पात्य कालम उत्तरवर्ति का चड़नों में इनमें उजले और सुनहरे रंगों का प्रियोग भी किया जाने लगाता तो इन चित्रों में दरशाई गई मानव आकरितियों को विशेष्टा मचली के आकार की उभरी हुई आखों और तीकी नाख और दुहरी ठूडी इसमें चित्रित थे तो उसकी जो आख होगी वो कैसी होती थी आपने देखे होगे कई लगू चित्र तो उसमें से मचली की तरह आग बनाई जाती थी ऐसी उभरी होई तो ऐसा कुछ चित्र यहां पर चित्रित किया जाता था इस अभरण्ष का लुनाई पहले तो कॉटन बोल रहे हैं थे न आप आगई यहां तो यह देख चित्रह यहां पर आप इमज यह आप देख पा रहा हैं आंख इसकी मचली के आकार की है यहां पर आख है कि यहां पर किया था ब्रंस प्रशिक्ष साथी चित्रों में पश्शूओं और पक्षियों का जो अंकन किया जित्रन किया गया है वह खिलोन के रूप में यांपर देखने को मिलता है खिलोने के रूप में यिसक्त में परशुपक्षियों का चित्रन तिक प्रश्यदी दल आई is यह है आप कि बाद के लगुचत्रों के भारतियूक महादिपे मिसलमाने अब दीश के बाद संक्रमन काल आया इसके बाद आता है ि शमलिण का भी हुआ हिंदी भासा का भी स्नस्क्रत पाली प्रध फिर आइंए अभरंश के संक्रमन काल काल था और अभट के बाद आई आधुनिक हिंदी तो वही चीज़ यहां पर है अभ्रंश अभ्रंश के बाद संक्रमन काल आएगा जो की सलत्रत काल में प्रारम हुआ लगभग और इसके बाद जो लगुचित्रों का आधुनिक युग देखेंगे हम वह लगभग आपके मु संक्रमन काल के लगुचित्रों को जान लेते हैं तो भारती उफ महादीप में मुसल्मानों के आगमन जो था वो परिवर्तन का अगदू था मता जब सलत्रत काल में जो नुसले मातरांता है और भारत को अधिकार किया तो वह क्या थे कई सारे परिवर्तन यहां पर लेके आ आए मतारा माना जाता है कि जो जब मुसल्मान भारत में आये तो लोगों ने क्या किया उनको परिवर्तन का आगदूत माना गया है चौदवी शदी में सांस्कृतिक पुनर जागरन यहां पर प्रारंग होता है तो कोई यह नहीं कह सकता है कि इस्लामिक शैलिया ही इस काल म प्राइक कि छ Turkey कला यह इस्लामिक वास्कु कला यह भूर ही शागी दिष्यup और नहीं चित्र कला के शहत्र मैं ऐसा हुआ थोड़ा प्रभावित जरूर हुई भारती शैलिया और एसा नहीं था कि पूल भूर Dieses बया पच्चिनी भारत के राजदरवारों में बच्ची रही जो राइस्थान के राजदरवार थे राज़े-रजवाड़े थे गुझरात के कुछ राज़े-रजवाड़े थे वहां पर जो पारंपरिक शेलिया थी उनका प्रशलन उस समय भी होता रहा तो विजे नगर तो जो विजे नगर के दक्षणी राज में एक अलग शैली का विकास देखने को मिलता है उस समें नई शैली उभर रही थी विजे नगर के दक्षण सामराज में या दक्षण राज में जो की चित्रकला की तक्कन शैली के निकट वर्ती थी या निकट संबंद रखती थी इन पर समझेंगे तो जो यह संक्रमनिक यह मुगल सुर्य मुसलिम यह मुखल आघा जाते तो इसमें क्या होता था इसमें जो रंग थे वो संब्यवथान से लगाय जाते थे मतलब कहीं पिंगे उसमें रंगों पर उभार देखने को जाता था मत्ला कर मानव का रूपान का नोगद वह भी काले रंग से होगा पौशाक चहरों का जो दृत था वह तीन चोथाई कौन पर है अब देखिए तीन चोथाई कौन उता क्या है जैसा कि हम प्रारम में इसको श्टार्ट किया तब देखा था हम्ने जो प्रारम की जो प मतलब इस तरीके से इस आकरिती में था लेकिन जो संक्रमन काल की या फिर हलतरत काल की चित्रकारी थी उसमें जो चेहरे का द्रश होता था तीन चौथा ही था मतलब अब एकदम इसा नहीं होगा इस एकदम पूरा 100% इस दिशा में नहीं होगा जो कि दोनों आखे दिखाई देंगी लेकिन फ्रेंट में भी नहीं होगा जिसमें दोनों आखे दिखाई दें मतलब इस तरह के चेहरों का अंकन यहांपर प्रारम खुका था इसे बोलते हैं पर चेहरों का अंकन किया जाता था इसके बाद इन्हीं जो चित्र होते थे इस काल के संक्रमन काल के तो करने के बाद उस समय की बात कर रहे हैं अभी तो वह लगू चित्र के लागी शेली विक्सित हुई उनकी उस टाइम रेट की बात कर रहे हैं पर जो एक बनाया करते थे तो उस चित्रों में भूधरत है में व्रक्ष चट्टानों और अन डिजाइन हो पर भी आने डिजाइन से भी भरे हुआ करते बने हैं जो चित्र होते हैं को बैकग्राउंड में आपको काफी सारे वूधर दिख्ते थे जैसे की व्रक्ष मिल जैसे चित्र दीख पा रहा है अब ज्यादा तर पोशा करें काले को प्रेवक किया गिया है पीछे यहां पर दीख पा रहे हैं यह देख पा रहे हैं तो यह सब जो व्रक्छ वगेरा है人 को पर बहुद evolves के साथ साथ अपने मूल पार्सी तत्मों को एक साथ लाने का प्रयास किया मतलब भारती भारती परंपरा गजो चित्र शैली थी उसके साथ फार्सी तत्मों को अभी इसमें सम्मिलित करने का प्रयास किया गया है इनमें सचित्र पांडू लिपियों को वरिता दी गई है यह हाथ से लिखी गई प्रतियां तो इसकाल में क्या हुआ था जो शचित्र पांडू लिपिया थी मतलब पांडू लिपियों के साथ साथ चित्रों का भी उसमें अंकन है तो इनको इन लोगों ने वरीदा दी इस अवधी की सर्वुत्तम उधारण में से एक जो है वो मांडू के पर शाशन करने वाले शाशक थे नाशिर्शा उनके उनके शाशनकाल के दौरान निमत नामा जो की रसोई पर एक किताब थी इस पांडू लिपी में सुदेशी और फार्सी शेलियों का सम्मिशन लिखने को मिलता है मैंने में मैंने चया है मैंने उपिर्सी के शै में से 1000 पांच-छै थे यन नीए और इंट्रवी निए मैं ने बहुत कुस्छ किय आए जीवनने अभी तो मरे कि चलिया है कि इसके अधिरिक्त बी और लोधी खुलादार नामिक के एक और शैली का विकास तो यहां पर इस लोधी खुलादार शेली का विकास हुआ था लगुचित्रन में तो यह इस यह शेली का विस्तार देखने को निलता हुए दिल्ली से जॉनपूर के बीच कई सल्कनत प्रधान शेत्रों में इस शेली का अनुसरन किया गया था मद्युगिन परिद्रश्य में तीन प्रमुक शेलियों जैसे मुगल राजपूत और बाद में दक्कन शेली इनका विकास हुआ मुगल राजपूत शेली और दक्कन शेली का उदेव होता है इन सभी शेलियों की हम चर्चा करेंगे हम मुगल की भी चर्चा करेंगे तो इन्होंने सल्तनत काल इन परंपराओं को ग्रहंड किया लेकिन अपनी अलग पहचान विक्सित का भी विकास इन सभी शहलियों में किया गया यह एक सल्तनत काली चित्र है अलाकि बहुत ज़्यादा ब्लड है यह जो कुछ समय में आए चलिए ठीक है तो मुगल काल की लग तो चेटर कला में क्या परिवर्दतन है कि अग्रिशा आपका समझ में नहीं आया मुझे आपका श्री आप्षान था तो आपका कौन कौन सब्जेक्ट था सरची क्या पूछना चाहरे है तो नहीं पाया है सब्सक्राइब किस विष害 की स्पेक्टर ऐसेश की में क्या है पूरी स्पेक्ट्रम तो आप पढ़ेंगे नहीं सारे जिये से सारे सब्गूध के लिए के बाग कि आप कि किस सभज्जेक्ट की बात कर रहा है किस नबहसेnung में तो मुगल काल की लगुचित्र कला को समझ लेते हैं तो यह मुगल काल में बनाए गए चित्रों की विशिष्ट शैली थी क्योंकि इन्हें फारस के पूर व्रत से लिया तो फारस से आए हुए लोग थे फारस की यह शैली थी वहां से इसको अपनाया गया था जाए से कुछ विशिष्टाएं होंगी जो की फारस से संबंदित होंगी तो इस मुगल शैली में क्या था रंगु की अभिरुची विश्यों और रूपों में परिवर्तन यहां पर किया गया था पुरानी शैली की तुल्ला में इश्वर का चित्रन करने के इस्थान पर आब यहां पर क् के चित्रों का इस्थान ले लिया था उसका जीवन दर्शन मुगल शाषकों का जीवन दर्शन इन चित्रों में दिखाया जाता था है ना इसके साथ में यह जो चित्र थे मुगल काल के यह आखीट द्रश मतलब जो शिकार करने वाले द्रशियों को चित्रन की मुगल थे को युद्ध होगा तो उस सबकें यहां पर छित्रन किया गया था शाथ में जो दर्बार था मुगल-दर्बार तो उसका मुगल सहसक बैठा हुआ सारे दरवारी बैठे हुए इस तरह के चित्र मुगल काल में प्रशलन में आये थे मुगल चित्रकला महानवंश की जो संपन्नता थी तथा फार्सी प्रकृतिक शैली का एक मिश्रण था जिसमें कुछ सुन्दर धंसे सचित्र पन्ने बनाए गए तो मुगल चित्रकाली में क्या हुआ था जो मुगल काल की लगुचित्रकला थी उसमें चमकीले रंग का प्रयोग देखने को मिलता है तो जिसके कारण इन चित्रों को अधितिये माना याता है वहाँ पर चंकील एरंग का प्रयोग था लगुचितरकाला है वे अदिती हो जाती है और धार्मिक छित्रों को छोड़ कर थार्मिक या धार्मिक देवी देवतां को बह biss Course चित्र नहीं किया गया है किसीका भी क्या किस्ता है मुगल अपने विविद विश्यों पर खुद की घटनाओं पर खुद के दर्बार पर अगर शिकार करने आना थो शिकार के दर्श का यहां पर चित्रन इन लोगों ने करवाया था मुगलों ने जहारमी चित्रों को छोड़ता है भले ही उन्होंने केवल खुद थे व measurement कि विश्यों के सबसे अनुठे चित्रों में इन चित्रों को शामिल किया जाता है क्योंकि चित्रकला में कुछ नई टेक्ट्निक लेकी आये थे वह टेक्निक थी अग्रफ्याँकन वह टेक्निक कौन से थी अग्र द्रश्यांग गन जो कि मुगलों के द्वारा प्रारम भी की गई थी इस टेक्निक में होता क्या था आप मुगल टाइम को यह लगू चित्रकारी को देखिए और जहांगीर को बहुता दिकरी थी वह खुद भी एक चित्रकार था जहांगीर भी वह अभी अब जहांगीर से खड़ा हुआ है किसी चित्र में तो गार अच्छे चित्रकार नहीं है यहांगीर है तो यह कैसा दिखेगा आपको ऐसा जो चित्र हुआ से background से काफी आगे की तरह आपको दिखाई देगा दिखेगा जैसे जहांगीर के से थोड़ा पाहर की तरफ खड़ा हो जादे कुछ 3D पैंटिंग्स होती नहीं इस तरहीं की पैंटिंग ती इसमें इसको बुला गया है अग्रद शांकर जो की मुगल लगू चित्रकला में कि एक विशेश टेक्निक थी खास टेक्निक थी जो यह लोग नोंने अपनी चित्रों में प्रा कर्मिक शार्षकों के अधीन चित्रकला की शैली में परिवर्तन भी आतार जैसे मुगल काल में अलग-अलग शार्षक आते गए तो उनके टाइम क्रेड में अलग-अलग तरेकी को चित्रकला में थोड़ा बहुत परिवर्तन भी देखने को मिलता है यह एक मुगल काल के च तो आज हमने देखा लगू चित्रकला की एक प्रश्ट भूमी आज हमने आपर तयार की थोड़ा समझने का प्रयास किया प्रारम में कैसे हुई अब जो कल हमारा लेक्चर होने वाला इस विशे पर वो होगा मुगल चित्रकला से उसको प्रारम करते हैं और दो या तीन लेक्चर अभी और होंगे जिसमें कि अब प्रतिक इस्थान विशेष की जो चित्रकारी डबलब होई उसमें क्या विशेषता ही थी उन सब को जानने दस बजे आटिन कल्चर के लेक्चर मिलते हैं और बाकी अभी साड़े बारा बजे एप पर आ जाईए नए टॉपिक के साथ महापर मिलने वाले हैं तीन बजे एप पर करेंगे एंस आजाये सबी लोग दिवाकर सिंग राना सर्च कर लेना एक फालो कर लेना और गार्वार वाचे वापर लाज क्या है कि अधिक्र यह साड़े बारा वजे मिलते और कौन है ये तर निश्ळा निश्हा निःहा सरुए निःहा कि ऐए नग कि अच्छे तुमने कल भी बूला रहा है चलो मैं आज बूलता हूं तू हमें कम बिल पाता है तो बूल जाता हूं आज करवाते हैं प्लेलिस्ट का बूल दिखते हैं कि अच्छली फिर बारा बज़े आजाईए आप अप्लिकेशन पर लर्णिंग पर इक लासे मेरी स्पेशल प्लासे साधे साधे बारा बज़े मिलते हैं वापर कौन कौन हो रहा है क्यों क्या हो गया क्यों नहीं ले सकते हैं अधा है कि जो टॉपिक बारा बज़े पढ़ेंगे साडा बारा बज़े उससी टॉपिक के हम आगे उसमें एम सी कुछ पर देंगे लग बग शाइए कि साधे बारा बज़े तो आजा हो फिन मिलते हैं अधा है झालीज